साथ्वियों राजस्तान के लोगों को प्रम्मे डाल कर कॉंग्रेस ने यहाँ सरकार तो बना ली लेकिन सरकार चला नहीं पाई यहाँ गहलो जी सोते जागते बैठते उठते मुख्य मंत्री की कूरसी बचाने में लगे थे और आधी कॉंग्रेस उनकी कूरसी गिराने में जुटी थी जन्ता को अपने हाल पर छोड़ कर यह लोग आपसी लड़ाई में ही व्यस्त रहे हिसाब चुकता करने में लगे अपने बेटों को सेट कैसे करना इसलिए दुसरे के बेटों को कैसे उखाड़ देना लेकिन इन सब के बाउजोद एक विशे को लेकर कॉंग्रेस में हमेशा मिली भगत रही हमेशा सहमत रही कॉंग्रेस में राजस्तान को लूटने में कोई कमी नहीं छोड़ी पांच साल राजस्तान में कॉंग्रेस ने यही किया है हर प्रस्टाचारी हर गुंडा हर दंगाई हर त्याचारी कॉंग्रेस का हर नेता खुद को राजस्तान की सरकार मान बैठा है मेरे परिवार जनों आप मुझे बताइए राजस्तान में ऐसी सरकार को रहना चाहिए क्या एक दिन भी रहना चाहिए क्या राजस्तान के ऐसी सरकार चलेगी क्या बेवार की आवाज पूरे राजस्तान की आवाज